गुरुदेव और माँ गायत्री के चरण में कोटि कोटि नमन, आप सभी को प्रणाम। गुरुजी ने हमेशा कहा है कि उपासना नित्य हो, रोज हो, उसमें कभी भी अड़चन ना आने पाए। यदि कोई अड़चन आ भी जाए तो मानसिक जप के द्वारा गायत्री मंत्र की नित्य उपासना करें या मंत्र लेखन कर लें। तो आइए आज हम जानते हैं इस वीडियो में कि गायत्री की नित्य उपासना से कितना लाभ होता है। लेकिन उससे पहले थॉट ऑफ द डे. जीवन का अर्थ सांस लेना, खाना, सोना नहीं, वरन उत्तम जीवनचर्या के साथ ऊंचा सोचना, ऊंचा करना है। आइए अब जानते हैं कि नित्य उपासना से क्या लाभ होता है। प्रतिदिन प्रातः साय नियमित रूप से गायत्री उपासना का विधान है। उस नियमितता में कोई कमी नहीं आने देना चाहिए। तन्मयता और एकाग्रता तो उपासना को सर्वांगपूर्ण बनाने के लिए अनिवार्य है ही, पर इतने मात्र से आत्मकल्याण की आवश्यकता पूरी नहीं हो जाती। स्वास्थ्य संरक्षण के लिए दिन में दो या तीन बार हम भोजन करते हैं। शरीर के पोषण और स्वास्थ्य संरक्षण के लिए ये आवश्यक भी है, पर इतने मात्र से ये उद्देश्य पूर्ण नहीं हो जाता। इसके लिए ही श्रमशील जीवन जीना, दिनचर्या में और भी कई नियमों का समावेश करना आवश्यक हो जाता है। यदि इन आवश्यक बातों का ध्यान न रखा गया तो कितना ही पौष्टिक भोजन किया जाए, उससे हमको पोषण और स्वास्थ्य संरक्षण की आवश्यकता पूरी नहीं होती। गायत्री उपासना थोड़े समय तक की जाती है, लेकिन उसका पूरा लाभ तभी मिलता है जब जीवन पथ में उपासना के साथ-साथ साधना का भी समावेश किया जाए। पहलवान लोग शारीरिक शक्ति का संवर्धन करने के लिए, बढ़ाने के लिए शारीरिक शक्ति को पौष्टिक भोजन तो करते ही हैं, लेकिन उसका अधिकाधिक लाभ उठाने के लिए अधिक श्रम, व्यायाम, दंड बैठक आदि भी करते हैं, तभी उसका समुचित लाभ मिल पाता है। जिन्हें गायत्री उपासना से अधिकाधिक लाभ उठाना है, उन्हें चाहिए कि वे उपासना के साथ साधनात्मक व्यायाम भी करें। यदि उपासना का स्तर अधिक ऊंचा कर दिया जाए, उसे साधना स्तर की बना दिया जाए, तो उसका लाभ और भी अधिक मिलता है।
साधना से आशय उपासना में निष्ठा का अधिक से अधिक समावेश करना है। निष्ठा का समावेश संकल्प, दृढ़ता, अनुशासन और नियमितता के रूप में चरितार्थ होता है। निष्ठा के समावेश से संकल्प बढ़ता है, संकल्प से मनोबल, आत्मिक बल ऊंचा उठता है। ये मनोबल, संकल्प, दृढ़ता, समन्वित निष्ठा साधक को कठोर अनुशासन में रहने के लिए प्रेरित और बाध्य करती है। ये अनुशासन ही तपश्चर्या कहलाती है। अनुष्ठान साधनाओं में इन्हीं बातों की विशेष रूप से आवश्यकता पड़ती है और यदि नियमित साधना में भी इन विशेषताओं का समावेश कर लिया जाए तो वह सामान्य उपासना क्रम भी अनुष्ठान स्तर का बन जाता है। इसीलिए गायत्री उपासना का अधिक से अधिक लाभ उठाने के लिए उसमें नियम पालन, अनुशासन, निष्ठा, दृढ़ता और नियमितता का कड़ाई से पालन करना चाहिए। नियमित रूप से साधना करने पर आपके अंदर संकल्प शक्ति बढ़ती है, दृढ़ता आती है, अनुशासन आता है और ये सब आपके चरित्र में चरितार्थ होता है। इसीलिए इन सारे गुणों को प्राप्त करने के लिए नित्य गायत्री साधना अवश्य करनी चाहिए। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। धन्यवाद।